असलाम अलेकुम फ्रेंग्स विलकम बाइट ना यूटूब चैनल 88 कर दी मैं आप सब कर स्वागत तो फ्रेंग्स आज मैं देखिए आप लोगों को बहुत ही खुबसूरत गेट बार्दे डिजाइन का टिटोरियल बना के बताने वाली हों देखिए मैं आप लोगों के टिटोर्ड बनाना चाहते हैं तो आप जाकर देख सकते हैं और यह We can do third part बना के बताओंगी तो देखिए यहां से हम बनाना स्टार्ट करते हैं देखिए सबसे पहले यहां पर हमारा यह जो बना हुआ है गेट पर्दे का अधा इसा जहां से स्टार्ट हुआ है तो हमारा यह गुलाब का फुलावर हमने बनाया हुआ है इस तरह का तो इस पर हमारा भुलाब का फ्लॉर बनाया जाएगा तो स्थे पहले और इस तरह यह लेंगे और इस तरह से हम चेन बनाएंगे हें कि इस थारा खरते हम तोटल 52 बनाने हैं देखिए इस तरह से हम चें़ बनाएंगे हमें थोटल 52 बनानें या बावन चें़ बनाने के पासे हम अग्ला है बता एंगे कैसे बनेगा casino अब ने नदेने पूरा टोटल बाओंटटेन बना लिया हूए इसके बाद से देखिए हम क्या करें गे तो इस तरह क्रोश यह क्रोशिया निकल गया आप और इसके वासे क्या करके एक चेन लेंगे फिर और फिर फांदा लेंगे कुराशिया में और नीचे एक चेन छोड़के दूसरे वाले चेन में हम इस तरह से देखिए इस तरह से निकालके कर इसे ही एक डबल करश या बनाएंगे फिर एक चेश्ट करते हlor नीचे एक टैनिस कीब करते हुई पिस से बागल ओल लिखлось भी इंस से हम conducting to पूरे चेन मैं हम इसी तरह का बना लेंगे बनाने के पात आप लोगों को बताते हैं इसके बास से क्या करने हमने पूरा हमें और नीचे कि ल्गे कहा है ऐसे करके एक डबल पूर्च या निकालेंगे तरह से एक लगर पिर इसके लें में तरो को रिपीत करके बता रहे हूं आप देखें एक दो तीन हमने बनाया आप देखिए क्या कर रहे हैं तीन बनाने के बाद से इसी जगह पे हम एक डबल कुरोसिया निकालें और फिर वापिस उसी जगह डालके एक और डबल कुरोसिया निकालें देखिए मारा दो डबल कुरोसिया हो गया उसके बाद से देखिए क निकाला उसी जगह से वापिस डालके और ऐसे करके सिंगल सिंगल कुरोशिय की मदद से हम निकालेंगे कि देखिए फिर हमने बनाया चैन इसके पासे डबल कुरोशिया बनाया फिर दूसरा हमारा डबल कुरोशिया उसके बाद से तीन चार चैन हम लेने के बाद से वापिस उसी जगह डालके हमें सिंगल कुरोशिया की मदद से हम इस तरह से बंद कर देंगे तो हमारा गुलाब की पत्ति आ जाएगी देखिए हमारी गुलाब की पत्ति आ जाएगी इस तरह की इसी तरह से ऐसे ही पूरे में जितना हमारा है पूरे में बना लेने के बाद से मैं आप लोगों को दिखांगी कि कैसे क्या होगा देखिए मैं हमने इस तरह से बनाया होगा है गुलाब की पत्ति तो आप भी ऐसे ही बना ल यहां पर बांद लिया होगा है अब इसको क्या करें कि इतना लंबा धागा लेने के बाद से इतना लंबा धागा खीच लेंगे और खीचने के बाद इसको कट करके और हमारा गोले का जो धागा है उसको निकाल लेंगे और इसी जो धागा हमारा बचा होगा है इसको हम क्या क को हमें से हमें सवी में डालेंगे अब देखिये क्या तरफना है आप यह हमारी उल्टी साइड है यामारी पीछे dois यह सीधी साइड है और यह उल्टी साइड हो तो हम उल्टी साइड से मौड़ना इसको स्टार्ट करेंगे देखिए ऐसे करके कि आइसे करके से इसी मौड़ते जाएंगे सिर्फ कि फ्लॉवर की पत्ती पकड़ते हुए इस तरह से करके हम मौड़ते हुए जाएंगे और हमारा फलॉवर गोल सा बनके रिडी हो जाएगा जिस तरह से मैं फ्लॉवर को खुमार रहे हूँ इसी तरह से आप खुमाते जाएं कि यह मारा पुरण गूंद गया अब इसको क्या करें थोड़ा सा जिद्धा अगर हमारा ठाइट हो गया तosh तार हम थोड़ा सा इसको डिल करेंगे अब डिला करने के बाद गैसे प्लूरा करने के बाद क्या करेंगे लेंगे हम देखिए अपनी प्ती जो हमारी प्ती है गुछाब की इसको ऊपर की तरफ खीश लेंगे और खीशने को स्थेक्प पोलट के हम इस तरह से सुई से सेल देंगे युछ जो हमारा बना हुगा है नीचे से हम इसको सील देंगे देखिए ऐसे करके हम इसको सीलेंगे अब देखिए हमने पूरा फ्लावर सील दिया हुआ है अब हमारा फ्लावर बनके रेडियर देखिए इस तरह से अब इसको हम अपनी पटी में लगाएंगे तो देखिए मैं कैसे बता रहे हैं अब लोगों को लगाना पहले हम इसको रखेंगे साइड में और अपनी पटी को लाएंगे जो हमारी पटी बनी हुई है तो एक तरफ से हमारी पटी तो बन चुकी है अब इसमें हम काउंट करेंगे देखिए इस तरह से एक, दो, ती, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ यह हमारी नवी जो हमारा नवा फुलावर है इसके साइड में हमारा लगा होगा है तो देखिए इस तरह से क्या करेंगे हम फिर से काउंट करेंगे एक, दो, ती, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ देखिए इस तक से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और यह नौ हमारा नौ फ्लावर नौगा यहां पर हमारा आ रहा है तो देखिए क्या करें इसको फ्लावर को लेकर ऐसे यह जो हमारा फ्लावर है इसको रखेंगे यहां पर करें जाए पठी के सीते बीचों-बीच में रखेंगे और सवाइको यहां से पटी इसमें लेते हुए हम इसको इसे करके पटि में आपनी पट्टी जोंद फ्लावर के होगी इस तरह से करके हम दिखें मैं कैसे सीरो रही हूं । आप देखके वी कर सकते हैं यह देखिए हमने इस तरह से पूरा सील दिया और सीलने के बाद आप इसमें गांट लगा के और निकाल लें दागे को कट कर दिना को बाहरण निकाल ले अब हमारे फलावर बनके एक्दम सा रड़ी हो दो कि Liberal है लिए को सब्सक्राइख से क़ित करने के बाल से देखिए हम क्या अब अपना लें और क्रॉसिया हम देखिए क्या करैंगे हम सबसे पहले उन् wil को लेँगे और उन को इसके बागल वाले में जो हमारा बना हुगा है पटी का डबल ख्रॉस उसमेंसे हम इस तरह से करके अटैस करेंगे जांत कर लेने के पाथ इस तरह से जाइन कर लेंगे उसके पास एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा हमने चेन बना लिया है, उसके बास से देखी हम क्या करेंगे हैं यह जो हमारी पत्ती बनी हुई है, इसके बीच में यहां से लेंगे एक डबल कुरोसिया, इतना लंबा इस तरह से डबल कुरोसिया लेंगे और इसको यहां से जाइन कर देंगे, तो यह हमारा एक बंद जाएगा इससे, तो हमारा इधर उदर नहीं होगा, फिर यहां से हम देखें, फिर चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, चैस, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बार बारा बनने के बाद से फिर क्या करेंगे, हम देखें, इस तरह से करके, और यह हमारी इधर की पत्ती है, ऐसे करके, हम फिर इसमें, इक पत्ती में इसको जॉइंट कर देंगे, और फिर इसी तरह से हम बनाएंगे, चैन, और पत्ती में जॉइंट करने के बाद से, अगला बनाएंगे बना लिए और फिर इस महां जोइंक कर देंगे कर दिया यहाँ पर झान करने वान फिर से एक थोड़ी सी चैन वाजनी आप कि थोड़ी सी चैन हमने फिर से बना गी है अब देखिए क्या करेंगे कि अब इसे चाहिए हमारी प Iljave हमने बनाया हुए है उस में लाकि इस तरह से इसको एकी में संंगल क्रीया से लेतने हुए इसको करेंगे आप देखिए क्या करेंगे इसको ऐसे participating कि यहां से पट्टी में से लेते हुए हम एक डबल कुरस यह बनाएंगे इसी तरह से डबल कुरस यहां बनाते जाएंगे जितना हमारा इसमें चेन भरता नहीं है जितना भर जाएगा उतना हम बनाएंगे फोलो जाएगा तो देखिए मैं आप लोग बना के दिखा रही हूं जितने से आप समझ जाएंगे कैसे बनाना है हुआ है हôm आई है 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 हिसके इतना चेन बना रहने के बाते हम क्या करेंगे के इस तरह से हमारे चेनली कठा और गया है तो देखिए हम आएसे इस वह सरकाते ही हम पूरे अपने चेन्री इसको यहां तक फैला देंगे देखिए हमने पूरा चेहं हैं में पार कैसे हैं इसके बाद से दिए ऩपने हो咖 बनाई хватे हुए कि पहरें हम एपना दुबल प्रोसिया हम पे अगले वाले में अगले इसरी जाएनके तो हम बनाते जायेंगे इसी जाए हमारे चैन में उतना ही हमें डबल कुरोसिया बनाना है हमें उसमें चूनट नहीं डाल नी है अब ध्यान रखें कि इसमें चूनट ना पड़े अब हम पूरा आप लोगों को बनाके दिखान बनाने के बास से द्यखाती है यहां पर बनाया हो देखिए कैसे मैं कर चुकी हूं इसी तरह से आप भी करें और मैं इतना हमारा चैन बना हुगा इतना पूरा करने के बाद से कम्प्लिट मैं आप लोगों को दिखाती हूं अम देखिए फिरेंस हमने लाश्ट तक यहां पर तक बना के ला चुकी हूं देखिए हमने पडाने के बार तक मैं आप लोगों को दिखा दीया कि और यहां पर देखिये मैं डाई करने के लिए आपने धाग zijको और ऊपर तक हम ले जाएंगे इस तरह से बनाते हुए तो अ-ई हम ऐसे बनाती हुए उपर तक लेगा उसके बाएसे दिखें पलट देंगे आप पलटने के बाएसे क्या करेंगे अब देखिए हमारा कैसे यहां से हम कि एक दो तीन और चार चार देने के बाएसे इतना हम अपना वूंको खीचेशेगी और सिकेंड वाले चेन में हम देखे कितरबना कुरोसी आ फंसाके हम निकालएंगे धागां यी सिस्टर से दस राउंड हमें निकालцо लेने हैं धागे को अरडे दसी चार ऑनँ है और यह मारा हो गया है तो हमने पूरे दस निकाल लेने है और तस निकालने के बाद हमारालाश्ट का बचे गाई dogs हमारी फंदा हमारा लास्ट का बचा भत्चा हुआ रहेगा इसको हम खीच लेंगे इस तरह से अरफ दोनों को डिवाइड आधा-धा करने के बाद से इस तरह से हम इसको बंद कर देंगे और चेन बना लेंगे तो हमें चेन बना लेने हैं तस देखिए इस तरह से मैं जैसे बना रही है इसी तरह से आप भी बनाया अब चेन बना लेने के बार से क्या करेंगे देखी फिर से फिर से उसी प्रोसेस से हम दो इसकीप करते हुए हम चेन को इसी प्रोसेस से हम बनाएंगे जैसे हमने यह बनाया हुगा है और हमने यह लड़ी बनाने का तरीका आपको बता दिया हुगा है तो यहां पर देखें कै कैसे बनाया गया है इसी तरह से आप देखके बना लें देखिए मैं कैसे बनाई हूं यहां से कि अपनों को बहुत आसानी से दीख रहा है जो आप देखके बना सकते हैं तो आप देखके भी बना देखके यह बना सकते हैं तो इसी तरह से आप बना लें कि मैं पूरा बना के कंप्लीट करने के बाद आप लोगों को दिखाते हैं यह वाला हमारा जो रावल बन रहा है यह कंप्लीट करने के बाद मैं आप लोगों वह दिखाऊंगी इसी तरह से देखे फिर हमने यहां तक बना के पूरा कंप्लीट कर लिया यह वाला हिस्सा भी देखे आपको मैं दिखा रहे हुँ यह लड़ी मैंने कैसे कंप्लीट किया है अभी हम इसके बार से दूसरी दूसरा इस्टेप बनाएंगे तो देखे क्या करेंगे जैसे हमने पहले यहां प अब इतना चेन बनाने के बाद से देखिए ऐसे चेन बनाते जाएंगे अब इतना चेन हमारा बनाने के बाद से देखे क्या करेंगे हम देखिए फिर्ट क्या करेंगे हमने इस तरह से देखिए पूरा चैन बना लिया हुआ इसमें इस तरह से चैन बनाने के बाद हमने जॉइन कर दिया अब देखिए क्या करेंगे हम कि इस तरह से हम डबल कुरोशिया बनाते जाएंगे जितना हमने चेन बनाया हुगा है इसी तरह से डबल कुरोशिया चेन में बनाते जाएंगे तुरे में कि इस तरह से पूरे में बनाते हुए जाएंगे इतना बना लेने कौद हमारा यह जो डबल कुरोशिया है इतना हमने बनाया हुगा है कठा पूरा एक जगा पर हो गया था हम इसको इस तरह से करके फैला देंगे कि हमारा यहां पर चुनट नहीं आएगा ऐसे करके हम देखिए कर देंगे अब इसके पास से क्या करेंगे हम देखिए हमारा यहां पर जॉइंट हुआ है देखिए हमारा हमने यहां पर जॉइंट किया हुगा है तो इसके नीचे से हम निकालेंगे इसको ऐसे का एइससे करके निकालेंगे और फिर उसके भाद अगले वाले खंड में जो हमारा है Уसमें डवल कुरोस्या बनाते हुए पुरा भर लेंगे भरने के बादसे देखिए जैसे हमने पहले बनाया होगा था यहां पर देखिए मैं आप लोगों को दिखा यहां पर हमने जैसे पहले छोटा बनाया होगा था इसी तरह से यह भी पूरा बन बन जाएगा बनने के बाद से यह हमारा फिर से यह प्रोसेस जो हमारी लड़ी बनी हुई यह फ्लावर वाली यह रिपीट होगी तो म हमने यहां तक बना लिया है इस तरह से आप बना लें देखिए मैं दिखा रही हूं आप लोगों करके बनाया हुआ है इसी तरह से हमारा से इम प्रोसेस आगे भी बना बनेगा आप देखिए इसके बाद से यह बनाने के बाद हमने चेंड भी बना लिया हुआ है इसके बा हमारा यह पॉफ बना होगा है इसके बाद से हमने यह बनाया है इसमें चेन बनाया फिर हम यह डबल कुरसिया बनाएंगे इसके बाद से देखिए फिर क्या होगा हमारा इस तरह से लड़ी हम बनाएंगे तो इसमें से देखिए दो हमारी लड़ी बनेगी देखिए मैं दिख लड़ी बनाओंगी तो मैं लड़ी बनाओंगी जब आप लोगो तक दिखाऊंगी मैं अब देखिए फ्रेंड हमने पूरा बनाके अपना गेट परदा कम्प्लीट कर लिया है मैं आप लोगों को दिखा रहे हूं हमने यहां से यह बनाना स्टार्ट गया था देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हूं यहां पर मैं आप लोगों को जूम करकर के दिखला दे रही हूं दिखला रही हूं कि आप लोगों बहुत ही अच्छे तरीके से बना लाएं कि क्योंकि मैं अगर इस्टेप बाई स्टेप बनाती तो वीडियो बहुत लंबी वह जाती तो अच्छा नहीं लगता इसलिए हमने पूरा कंप्लीट करने के बाद एक बार दिखाया हुगा है आप लोगों को देखिए देखिए हमारे यहां पे दो पॉम्पो मारा आप इसके बाद देखी यह हमारा दूसरा पार्ट जो हमने पहले से बना के कंप्लीट कर लिया था दोनों पार्ट हमारे कम्प्लीट हो चुके हैं मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ जो देखके आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं देखिए मैं इसकी लड़िया दिखा रही हूँ इसकी लड़ी देखें आप लोग की कैसे ये लटक रहा है कैसे यह बनाया गया है आप लोग बोगों को देखने के बाद पता चलेगा और देखिए जो हमने इसमें पॉंप लगाया हुआ है तो देखिए पॉंप लगाने का यह जो हमारा हमने पॉफ बनाया था हमारा पॉफ कंप्लीट होने के बाद से देखिए हमने बीच में अपना ये पॉम पॉम बादा है और यहां पे हमने यहां से इसकी जहां से स्टार्ट की यह पॉफ बनाना वहां पे हम लड़ी लगाए हुआ है देखिए मैं आप लोगों को दिखा रही हू कि यहां यहां बीच में देखें यहां बीच में हमने रोख बाना बनाया हुआ है उसका पॉंपंप बालदा है और यहां पे जबस में बनाना श्टार्ट किया है यहां से हम लड़ी बनाए हुए हैं तो इसी तरह से यह पूरा डिजाइन कम्प्लीट होगा I hope कि आप लोगो मेरा डिजाइन पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल पर नए आया तो सब्सक्राइब करें अगर आप लोग इसे किसी और के साथ अपने दोस्त फ्रेंट फामली मेंबर के साथ सेयर करना चाहते हैं तो आप लोग जरूर सेयर करें